कैसे हो मेरे होटल वाले दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ़ धीरज। आज मैं बात करने वाला हूं मेरा सबसे पहले फर्स्ट कांटेक्ट के शिप के एक्सपीरियंस का, और साथ साथ मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से मुझे अपनी पहली शिप की जॉब मिली। जैसे कि आपको मैं हमेशा बताता हूं कि आपको वेबसाइट पे जाके चेक करना है जॉब्स के लिए, पर उस समय अगर जब मेरी जॉब लगी पहली शिप में 2007 या 8 की बात होगी, तो उस टाइम इस तरीके से वेबसाइट का चलन नहीं था। हम लोगों को खुद ही मालूम नहीं होता था कि वेबसाइट चीज़ें क्या होती हैं। तो <clears throat> बेसिकली मुझे एक कटिंग मिली न्यूज़पेपर में कि जिसमें कि लिखा गया था कि स्टार क्रूजेज़ के लिए उनको रिक्रूटमेंट करना है, और जो ऑफिस था वो था उनका दिल्ली में, आपके बीकाजी कामा प्लेस में। अगर कोई दिल्ली से है तो उनको बीकाजी कामा प्लेस मालूम होगा। मैंने सिंपली अपना जो रिज्यूम लिया और मैं उनके पास वहाँ चला गया। मैंने उनको अपना रिज्यूम सबमिट किया और उन्होंने उसे देखा, जो भी ऑफिस के काउंटर पे वो दो तीन लोग बैठे हुए थे, क्योंकि पहली बार उस समय ओशन डॉल्फिन जो कि कंपनी के का नाम था, जो कि उनको रिक्रूट कर रहे थे, जिनको कि आप एजेंट बोल सकते हैं, पहली बार उन्होंने दिल्ली में ऑफिस खोला था। अब उन्होंने मेरा रिज्यूम देखा, क्योंकि मैं ऑलरेडी कॉन्टिनेंटल बैकग्राउंड से था, मैंने फाइव स्टार होटल में काम कर रहा था, और जो मेरा जो जहाँ से मैंने ट्रेनिंग्स करी थी वो फ़्लाइट किचन से थी, तो सिमिलर ये थोड़ी चीज़ें मिल रही थी जो कि उनको रिक्वायरमेंट होती है। उसके बाद उन्होंने मुझे दो दिन के बाद बुलाया और मुझे बोला कि हम आपका सबसे पहले इंग्लिश का टेस्ट लेंगे। इंग्लिश का टेस्ट लेंगे। मैं दो दिन बाद गया और बेसिक जो इंग्लिश के क्वेश्चंस होते थे, जैसे कि अब लोग हम लोग तो बात करते हैं मर्लिन टेस्ट की, ऑनलाइन टेस्ट की, उस समय उन्होंने सिंपल नॉर्मल जैसे कि हम स्कूल में बच्चों को एक टेस्ट पेपर दे देते हैं वैसे दे दिया, और उसमें इज़ एम आर कहाँ भरे जाते हैं, कुछ फिल इन द ब्लैंक्स दे दिए, मैच द वर्ड्स दे दिए, ये सारी चीज़ें दे दी। कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन हैं जितना मुझे याद है। और उन्होंने मुझे एक या डेढ़ घंटे का कुछ समय दिया। मैंने वो वो क्लियर करके उनको दे दिया। उन्होंने बोला कि आप यहाँ पे आधे घंटे इंतज़ार कर लीजिए, हम आपको रिज़ल्ट बताते हैं। उसके बाद उन्होंने टिक कर अपना जो भी मेरा पेपर था उन्होंने चेक किया और मेरे 75 से कुछ ज़्यादा नंबर आए थे उस <clears throat> इंग्लिश के एग्ज़ाम में। <clears throat> उसके बाद उन्होंने मुझे बोला कि आपका जो इंग्लिश का है वो क्लियर हो चुका है, और मुझे लगता है कि वो इतना कोई मुश्किल भी नहीं था, क्योंकि मैं उस time as a commis three या टू जो भी मिल जाए मुझे, मैं उस पर अप्लाई करना चाहता था, क्योंकि मुझे नहीं मालूम था शिप में किस प्रकार से पोजीशंस होती हैं। वो क्लियर हो गया। उसके बाद उन्होंने मुझे लगभग एक सप्ताह के बाद बुलाया कि आपका हम एक और टेस्ट लेंगे, जो कि हमारे मुंबई ऑफिस से आएंगे, वो आपका interview लेंगे। उसके बाद मैंने जो भी मेरी प्रैक्टिसेस होती थी मैंने तैयार करी, जो भी मेरी बेसिक्स चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कि बेसिक कुकिंग के बारे में, बॉइलिंग क्या है, पोचिंग क्या है, स्टीमिंग क्या है, ग्रिलिंग कैसे करते हैं, कुकिंग के टेम्परेचर्स, फ्रिजेस को कैसे सेट करना है, वेजिटेबल्स कितने प्रकार की होती है, ये सारी चीज़ें, क्योंकि मुझे मालूम था कि इस तरीके की चीज़ें पूछी जाएंगी अगर एज ए मैं कॉमी थ्री जा रहा हूँ, क्योंकि जो ये मेरा पास्ट एक्सपीरियंस था उसके बेस पर हो सकता है।
तो ये सारी चीज़ें मैंने लिख के याद कर ली। इसके अलावा मैंने अपने बारे में, अपने आप को कैसे इंट्रोड्यूस करते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने लिख के रख ली और ये मैंने इंग्लिश में लिख के रखी, जो कि आपको मैंने एक बार पहले भी अपनी एक डायरी को दिखाया है। तो ये सारी चीज़ें मैंने लिख के रखी। उसके बाद उन्होंने जो मुंबई ऑफिस से आए थे उन्होंने मेरा interview लिया और मैंने वो भी क्लियर कर लिया। बेसिकली उन्होंने मेरा मेरे बारे में पूछा, मेरा इंट्रोडक्शन पूछा और मुझसे आ, कुछ स्टेक्स के बारे में सवाल पूछे थे। उन्होंने मुझसे कुछ पाँच चिकन के डिशेस पूछे और आ, तीन या चार पास्ता के नाम पूछे, सॉसेस के नाम पूछे और 20 मिनट का interview हुआ और उन्होंने मुझे ओके बोल दिया। उन्होंने उस टाइम तो नहीं बोला, पर उन्होंने बोला कि हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। उसके बाद मुझे इन्फॉर्म किया गया कि आप कम्प्लीटली सेलेक्ट हो गए हैं और आपका जो फाइनल interview है, जो कि विदेश से आके कोई <clears throat> client है वो लेगा। तो लगभग एक महीने की बाद की मुझे डेट दी गई और एक महीने बाद दिल्ली के सेंट्रल होटल है जो कि इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब है, फाइव स्टार होटल, वहाँ पे मेरा interview हुआ। वहाँ के लिए भी मैंने सेम वही तैयारी करके रखी थी अपने बारे में, <clears throat> अपने फैमिली बैकग्राउंड के बारे में और ये सारी चीज़ें जो कि आपको मैं बताता रहता हूँ। तो ये सारी चीज़ें मैंने करके रखी। उसके बाद मैं वहाँ पे interview देने गया और मेरा वहाँ पे सिलेक्शन हो गया। अब ये सब होते होते ही लगभग डेढ़ से दो महीने बीत चुके थे। तो दो महीने तो मेरे सिर्फ पेपर वर्क में ही बीत चुके थे और मुझे अभी भी मालूम नहीं था कि मेरा परफेक्ट सिलेक्शन हुआ है कि नहीं। यहाँ तक बात पहुँची। उसके बाद आ, मुझे उन्होंने बोला कि आपका सिलेक्शन हो गया है, अगर आप चाहे तो अपनी जॉब छोड़ सकते हैं। पर उन्होंने बोला कि अभी भी आप मत छोड़िए, जब हम आपको फाइनली बोल देंगे तब आप छोड़िए, क्योंकि ढाई महीने अभी तक बीत चुके थे। उसके बाद उन्होंने मुझे मेडिकल करने के लिए बोला, मैंने मेडिकल कराया। उस टाइम मेडिकल कुछ अठारह सौ रुपये का मेरा कुछ हुआ था, जिसके कि बाद में उन्होंने मुझे रीपेमेंट कर दिया। अब कई सारी कंपनियां आपके खुद के पैसों से मेडिकल करवाती है और आपको पेमेंट वापस नहीं देती है जो भी आपने अपने मेडिकल के लिए खर्च करी है। इसके बाद हमें एक एस टी सी डब्ल्यू एक कोर्स होता है जिसके के अंदर आपके पाँच या छः बदलती रहती हैं चीज़ें, इतने कोर्सेज आते हैं आपके फायर फायर फाइटर्स के बारे में या फर्स्ट एड के बारे में, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के बारे में, Cloud Kitchen के बारे में। तो ये सारी चीज़ों का एक कोर्स हुआ जो कि मैंने द्वारका में कोई एक श्री राम इंस्टीट्यूट है वहाँ से किया। ये भी <coughs> ये भी लगभग हमारा पंद्रह दिन का कुछ था, पंद्रह पंद्रह दिन लगभग थे, क्योंकि टाइमिंग मेरे को इतने कंफर्म याद नहीं है। तो पंद्रह दिन का ये कोर्स हुआ, वहाँ से हमें पाँच से छः सर्टिफिकेट मिले, हमारा मेडिकल रेडी हुआ और ये मैंने अपने जाके जो दिल्ली के बीकाजी कामा ऑफिस था वहाँ पे सबमिट करवा दिया। इसके बाद उन्होंने बोला कि आपको एक सी डी सी सी डी सी एक सेम पासपोर्ट टाइप का एक हमारा एक बोल दीजिए आपका डॉक्यूमेंट होता है जो कि हमें रेडी करना होता है, जो कि स्पेशली होता है सीमेंस के लिए। सीमेंस जो कि ship में काम करते हैं उनको हम लोग सीमेंस बोलते हैं। तो उस समय इंडियन, क्योंकि हर कम हर कंट्री के अपनी खुद की सीमैन बुक होती है, जैसे कि हम लोग इंडियन हैं तो हमें इंडियन सीमैन बुक बनानी पड़ती है। अब इंडिया में कंपलसरी है, जो इंडिया में काम कर रहे हैं उसको इंडियन सीमैन बुक बनाना, उस समय ये कंपलसरी नहीं था। तो हमें तो उस समय मुझे जितना याद है हमें फ़िलीपींस की सी डी सी बनवाई थी, उन्होंने कुछ तीन हज़ार पाँच सौ रुपये कुछ लिए थे हमारे मेडिकल, और हमें हमारे जो ये कोर्सेज ये लिए उन्होंने, और हमें एक इंडोज नंबर दिया जाता है, एक स्पेसिफिक नंबर, जैसे हमारे पासपोर्ट का नंबर होता है उस प्रकार से हमें एक नंबर दे दिया गया और उसके बिहाफ पे हमारी जो सीडीसी को बनाया गया, और ये लगभग तीन या चार साल तक चलती है। उसके बाद मैंने दो सीडीसी और बनाई। मैंने भी कभी भी इंडियन सीडीसी के लिए अप्लाई नहीं करा क्योंकि मेरे लाइफ का गोल कुछ और ही था। आ, ये सारी चीज़ें हुई। उसके बाद मुझे टिकट्स आए, मेरा कम्प्लीटली फ्री रिक्रूटमेंट था, मैंने एक भी पैसा खर्च नहीं करा, सिर्फ जो ये सीडीसी बनाने के लिए मैंने इसके लिए पैसा खर्च किया था। और हाँ, इसमें एक उन्होंने ऑनबोर्ड ट्रेनिंग भी करवाई थी। जितने भी लोग सेलेक्ट हुए थे, ढाई सौ तीन सौ लोग, लोग हम लोग उस टाइम दिल्ली से सेलेक्ट हुए थे, दिल्ली या दिल्ली के आसपास से, हम लोगों को उन्होंने एक जगह लगभग तीन दिन तक बुलाया और वहाँ पे हमें पूरी तरीके से बताया गया कि किस तरीके से शिप में लाइफ होती है, किस तरीके से आपको सर्वाइव करना है और ये सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद मेरे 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 पास टिकट आ गया जो कि सिंगापुर पे के लिए था और मैंने सिंगापुर में ज्वाइन कर लिया। पर बीच में एक ट्रेजिडी भी हो गई थी, मुंबई में बाढ़ आ गई थी और लगभग मैं दो महीने तक घर पे ही था। तो ये सब प्रोसेस होते होते कम से कम सात से आठ महीने लग गए। तो मेरा आप लोगों से यही कहना है कि अगर आप लोगों का शिप में सिलेक्शन हो जाता है तो लास्ट मिनट तक जब तक आपकी टिकट नहीं आती है आप लोग ना जाए। मेरे साथ तो टिकट आने के बाद भी मैं <laughs> इंडिया में ही रह गया दो महीने। चलिए, होता रहता है। उसके बाद मैं पहली बार इंडिया से बाहर ट्रैवल कर रहा था, अकेला था और उस समय मेरे कोई मेरे साथ भी नहीं था जिसे मेरे मुझे ज्वाइनिंग करनी थी दिल्ली से। मुंबई वगैरह से बाद में हम लोग सिंगापुर में ही काफ़ी लड़के वहाँ मिले, मुंबई के हमारे काफ़ी मेरे फ्रेंड बने उसके बाद। तो तो ये ये सारी चीज़ें हुई मेरे साथ। उसके बाद हमने मैंने सिंगापुर में ज्वाइन करा और शिप उस टाइम ड्राई डॉक में था। ड्राई डॉक एक ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पे कि कोई शिप किसी दूसरी कंपनी से पुराने शिप को ख़रीदती है, उसे रेनोवेट करती है, उसका नाम बदलती है, शिप का नाम चेंज किया जाता है और उसको फिर से एक नए रूट पे चलाया जाता है। अब यहाँ पे जो मुझे वीज़ा मिला था, मैं बीच में बताना भूल गया, वो सिंगापुर का सेंगन वीज़ा था, जिसके जिसमें कि इतनी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। उसके भी कुछ मुझे अमाउंट बिल्कुल भी याद नहीं है, आ, उसके लिए मैंने पे किया था। तो अब अगर आप मान लीजिए अगर आप यूएस की शिप में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यूएस का वीज़ा चाहिए होगा, अगर आप सिंगापुर में कहीं ज्वाइन कर रहे हैं तो आपको दूसरा वीज़ा चाहिए होगा। और आप में आपको इसमें कन्फ्यूज़न नहीं होना है कि आपको यूएस वीज़ा ही चाहिए होता है। तो ये सारी चीज़ें मैंने सिंगापुर में ज्वाइन किया शिप ड्राई डॉक तक। तो लगभग दो महीने तक हम लोग सिंगापुर में थे और हम लोग किचन में ऑपरेट नहीं करते थे, हम लोग सिर्फ किचन की साफ़ सफाई में लगे रहते थे या फिर जो भी सामान दूसरी जगह से आना है खाने का जो कि शिप को आगे जाने में मदद करेगा या आगे जाने में यूज़ होगा, फ्रोज़न आइटम, वो सारा नॉनवेज हो गया। हम लोग डेढ़ दो महीने तक वही करते थे। बाकी किचन की गैली की सफाई पार्ट्स में डिवाइड करी पड़ी थी कि आपको ये किचन आज साफ़ करना है, वो किचन आप साफ़ करना है। तो, तो ये लगभग हमने दो महीने तक वहाँ पे किया।
इसके अलावा वहाँ पे हमारी फिर टीम्स बांट दी गई कि आपको, क्योंकि जो शेफ़ था वो आपका मलेशिया के थे, था फ़िलीपींस के थे, तो टीम्स बांट दी गई कि भैया, क्योंकि वहाँ अलग अलग रेस्टोरेंट थे, इंडियन रेस्टोरेंट अलग था, और ये सारी चीज़ें करके उन्होंने हमें अलग अलग सेग्रीगेट कर दिया, हमें हमारी रेस्टोरेंट के हिसाब से अलग अलग टीम्स बना दी गई। ये सारा होने के बाद शिप दो महीने के बाद मैं सिंगापुर में हम लोग काफ़ी घूमे भी, क्योंकि अधिकतर टाइम मिल ही जाता था। और और जहाँ पे हम लोग रहते थे, जिस केबिन हमें वहाँ पे असाइन किए जाते, केबिन में हमारे हम लोग चार लोग रहते थे, और जिसमें कि मैं सिर्फ मैं ही था जो कि मैं इंडियन था, बाकी तीनों के तीनों फ़िलीपींस थे। तो ऐसी ऐसी सिचुएशंस भी आती हैं। खाना खाने के लिए अगर बोले तो नॉर्मल जो कि आप सी फूड वाला आइटम होता है वो मिलता है आपको, एक सूप हो गया, एक राइस हो गया, पारबॉइल्ड राइस। अगर आप लोग दिल्ली में रहते हैं तो हम लोग कभी भी ऐसे चावल नहीं खाते, पर वहाँ पे खानी पड़ती है। चीज़ें तरीके से बदलती जाती है और हमें उन्हें एक्सेप्ट करना चाहिए अगर ज़रूरी ना हो तो। तो काफ़ी कुछ नई सीखे नई, और उसके बाद सफाई क्या होती है वो समझ आया। और लगभग दो ढाई महीने बीत गए। उसके बाद पता चला कि शिप तो वापस इंडिया ही आ रहा है। कि जी हाँ, वो सुपरस्टार लिब्रा था जो कि इंडिया में पहली बार क्रूजिंग के लिए स्टार्ट था। तो दो महीने बाद मैं वापस से मुंबई पहुंच गया, और जो कि मुझे लगता है कि अच्छा ही था। शुरू में लग, शुरू में लगता था कि मैं सिंगापुर गया था, सिंगापुर से मैं वापस इंडिया पहुंच गया, पर जो सैलरी थी वो जो स्टार क्रूज़ की बहुत ही ज़्यादा कम थी, पाँच सौ तीस डॉलर कुछ थी अगर उस टाइम के हिसाब से लगे तो तीस चालीस हज़ार कुछ होगी, जो कि उस टाइम शिप में सबसे सबसे कम सैलरी स्टार क्रूजेस में होती थी होती थी। तो मैंने लगभग एक साल काम किया वहाँ पे। जब मुंबई में शिप वापस आ गया तो हमें कई सारे एजेंट्स के बारे में पता चला और हमने वहाँ मैंने वहाँ से अप्लाई करके मैंने दूसरी कंपनी ज्वाइन कर ली। तो एक छोटा सा एक मैंने आपको बताने की कोशिश करी है कि मेरा पहला एक्सपीरियंस कैसे रहा और मैंने किस प्रकार से शिप में जॉब ढूंढी या मुझे मिली। तो ये सारी चीज़ चीज़ें थी। अब इसमें सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, सबसे इम्पोर्टेंट इसमें सिर्फ यही है जो interview वाला पार्ट है। तो interview इसके लिए मैंने आप लोगों के लिए जैसे मैंने सोल्यूशन बना रखा है। interview बेसिकली होगा आपके बारे में, अपनी फैमिली बैकग्राउंड के बारे में, आपको क्या-क्या बेसिक्स होते हैं ये सारी। तो इन सब चीज़ों के सोल्यूशन के लिए, क्योंकि मैं भी चाहता हूँ कि आप लोग शिप में जाएं, पैसे कमाएं, तो इसके लिए मैंने एक छोटी-छोटी बुक्स बना के रखी है, आप लोग वो ले सकते हैं और उनका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को यहीं एंड कर दूंगा। जिसको भी बुक्स चाहिए <clears throat> या किसी भी प्रकार के क्वेश्चंस हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोग मुझे मैसेज कर सकते हैं और मैं आपको रिस्पॉन्ड करने की पूरी कोशिश करूंगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।